बुलन शेहर पारेवारिक विवाद में भाई को फसाने के लिए अवे तमंचे से खुद की बहां में मारी गोली पहुँच गया कोतवाली जिले के सिकंद्राबाद और महला रिसाल दारान की है घटना खुद को गोली मारने वाले आरोटी की मां से कुछ चल रही थी बाद बीच में छोटे भाई रिजवान ने जब मां से दुर्वेवार का विरोध किया तो भड़क गया लुक्मान और तमंचा निकाल खुद की बहां में गोली मार ली जो निकली बहां से रगड़ खाकर और पहुच गया कोदवाली आरोप लगाया छोटे भाई रिजवान पर तीछे पीछे तुरंथी पहुच गया रिजवान कोदवाली और पुरा मामला पुलिस को बताया तो इसने मामला दरजकर, विवेचना और आरोपी लुक्मान को जेल भीज़ दिया है ज्याम नियोज सिकंदराबाद से मनिश शर्मा की लिगो अब मौलूरियों से बात करते हैं जानका रहेने से हुच पूरी क्या घचना हुई है बताएं ले जी शर्म ने अपने बाउमर बोली मारी खुझ में और मुझे फ़जाने की सिम्यों वियार पागे बाते हुच वो कौन था? किया पने फर्म अपने बोली मारी खिपारो इसिदे पारत बाउमर इसे ल्मा कि किसमें है? यहां जैसा कि यह बता रहे हैं कि राज साहिए वी वाल खे गधा है स्कंदराबाद की मोहला रिशाद आदाना की है अपने भाई को फसाने के लिए घर में करिश होने के बाद दो जोई बात है उसको खुद को गोली मार करके घाल किया और खुद ही कोट वाली आकर भाई के खिलाफ तहीं दी लेकिन सब जूट और सब कुछ सामने आ चुका है उसको मुकटबादश करके व्याज़ बीज दिया के कैमरा पसर मोरेश गौटब के साथ मनी शर्मा की रिबोर्ट ज्यां जिया जियुक सिकंद्राबाद जिसमें एक भाई ने अपने खुद को गोली बार दी और घाल कर लिया और साथ ही दूसर भाई को फसाना चाहा यह पूरा क्या मामला है ठाना चेत्र सिकंद्राबाद के रिसालदारान महुले में एक सुषना प्राप्त हुई थी कि लुक्मान कुरेशी को उसके ही भाई ने हमला किया जिससे कि वो भाईल है जो पूरे प्रक्रेण की जाच की गए तो यह पता चला कि लुक्मान कुरेशी द्वारा अपने द्वारा स्वें ही अपने उपर बोली चलाई गई थी और अपने भाईकों फसानी की रादत से, इरादे से हुन्होंने इस तरह की सुषना दी थी इसमें लुक्मान कुरेशी को गृतार करके विदिक कारवाई की जारी है, अब यूद पंजी कृत किया गया है बाकी रिजवान कुरेशी लुक्मान कुरेशी के बीच में क्या विवाद इसके बारे भी जहनकारी की जारी है